अगर आपको puran poli बनाना बिल्कुल भी नहीं आता तो सिर्फ मेरी ये वाली एक वीडियो देख लीजिए, आपको पूरी विधि समझ में आ जाएगी और एक बार में ही आपकी puran poli बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, मुलायम और बहुत ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। और puran poli के साथ ही मैं बनाने वाली हूँ आमटी की रेसिपी, जो इसका रसम बनता है बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो प्लीज़ video ko Pura देखिए। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पूरी वीडियो ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले puran poli बनाने के लिए हमें यहाँ पे चने की दाल लेनी है। चने की दाल से puran poli बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो आप यहाँ पे चने की दाल का ही यूज़ करें। तो मैंने यहाँ पे छः कप के करीब चने की दाल ली है। आपको मैं एक कप का भी मेज़रमेंट दे दूँगी, अगर आप एक कप के हिसाब से कितना गुड़ आपको डालना है। तो यहाँ पे दाल को अच्छी तरीके से आपको धो लेना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा केमिकल का भी आजकल यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे पानी सबसे पहले हम गर्म कर लेंगे। अगर आपने एक कप दाल ली है तो आपको तीन कप पानी यहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे कुकर में सबसे पहले आपको पानी को गर्म कर लेना है, फिर आपको दाल इसमें ऐड करनी है और इसे आपको दो विज़ल के लिए अच्छी तरीके से पका लेना है। दाल को बहुत ज़्यादा ओवर कुक भी आप ना करें। तो इसे आपको कितना पकाना है मैं आगे आपके साथ शेयर करूँगी। तो दाल हमें यहाँ पे 80 से 85% तक पकानी है। तो देख सकते हो यहाँ पे दाल हमारी एक बार चेक कर लेते हैं। तो दाल में पानी आपको रहना चाहिए, पानी बिल्कुल भी नहीं सूखना चाहिए। तो दाल में थोड़ी सी कसर मुझे और लग रही है, तो यहाँ पे मैं बिना विसल के इसे पाँच मिनट के लिए और पका लूँगी। अब आपको यहाँ पे लेना है मैदे का आटा या गेहूँ का आटा। ये हमारे पास पूरी का आटा मिल जाता है, तो यहाँ पे मैंने पूरी का आटा ले लिया है। इसमें आपको थोड़ा सा हल्दी डाल देना है और इसे आपको अच्छी तरीके से बाइंड कर लेना है, गूंथ लेना है और इसे आपको एक साइड रख लेना है। बहुत ज़्यादा कड़क भी आपको नहीं गूंथना है आटा, थोड़ा सा सॉफ्ट ही इसे रखना है। तो इसे तेल लगा के आपको एक साइड रख लेना है। आधे से एक घंटे के लिए इसे आपको भिगो के रख लेना है। तो चलिए इसे मैं एक साइड रख लूँगी। तो आप अगर यहाँ पे गेहूं का आटा लेंगे तो थोड़ा सा जल्दी उसे आपको गूंथ लेना है। अब देख सकते हो हमारी दाल अच्छी तरीके से गल चुकी है। जब भी आप इसे हाथ में ले तो अच्छी तरीके से मसल जानी चाहिए, ना कि बहुत ज़्यादा ओवर कुक हो जानी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने छः कप दाल लिया है, इसके हिसाब से मैं पाँच कप के करीब गुड़ ले लूँगी, वो भी ग्रेट करके। अब आपको यहाँ पे दाल को छानने के लिए रख देना है। जो भी इसका पानी होता है उससे हम बनाने वाले हैं इसका रसम, जो इसे आमटी कहते हैं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। उसकी भी रेसिपी मैं आगे बताऊंगी। तो इसका सारा पानी नीचे छन जाएगा।
तो देख सकते हो गुड़ को भी मैंने यहाँ पे ग्रेट करके रख लिया है। अगर आपने एक कप चने की दाल ली है तो आपको यहाँ पे पौना कप के करीब गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। अब आपको एक ग्राइंडिंग जार ले लेना है। इसमें आपको ऐड करना है तीन से चार चम्मच के करीब दाल और उसी में आपको गुड़ ऐड कर लेना है और इसे अच्छी तरीके से आपको ग्राइंड कर लेना है। ये बहुत ज़्यादा आसान तरीका है दाल को पीसने का। तो इससे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट दाल बनती है और बहुत अच्छी ये पीस जाती है। तो ये वाला तरीका मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए सारी दाल को मैं ऐसे ही पीस लूँगी। तो ये तरीका मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। कोई कोई इसे छन्नी से भी पीसता है, आप ऐसे भी इसे पीस सकते हो। पर ये तरीका बहुत आसान भी है और बहुत अच्छी दाल भी हमारी पीस जाती है। तो देख सकते हो हमारी दाल पूरी तरीके से पीस चुकी है। ये बिल्कुल भी ना तो लूज़ पड़ी है, ना बहुत ज़्यादा टाइट है। तो देख सकते हो कितनी मुलायम हमारी दाल यहाँ पे पीस के रेडी हुई है। और ये देख सकते हो दाल का पानी यहाँ पे जो बचा था, उसमें मैंने थोड़ा सा और पानी ऐड कर लिया है। और इसमें आपको ऐड करना है जीरा और लहसुन थोड़ा सा कूट के, इससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है आमटी में। तो चलिए इसे एक साइड में रख लूँगी। अब इसका तड़का हम बना लेते हैं। तो एक कढ़ाई में आपको तेल ऐड करना है। तो यहाँ पे तेल मैंने ऐड कर लिया है। अब सबसे पहले इसमें आपको हींग डालना है। अब इसमें थोड़े से आपको कड़ी पत्ते डाल देने हैं। अब इसमें आपको एक कटा हुआ अनियन डाल देना है, कांदा डाल देना है। इसे अच्छी तरीके से आपको भून लेना है, बिल्कुल भी इसमें कसर नहीं होनी चाहिए। तो देख सकते हो ये वाले स्टेज पे हम ऐड करेंगे यहाँ पे आधा चम्मच के करीब जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। जब ये अच्छी तरीके से भून जाए, इसका कलर चेंज हो जाए, तब आपको ऐड करना है चार से पाँच टमाटर को ग्रेट करके। इसके छिलके आपको इसमें ऐड नहीं करने हैं और इसे अच्छी तरीके से आपको पका लेना है। अब हम यहाँ पे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर मैंने यूज़ किया है। मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हो। दो चम्मच यहाँ पे मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है। ये बिल्कुल भी तीखी वाली नहीं है। अब आपको ऐड करना है गरम मसाला आधा चम्मच के करीब और आधा चम्मच यहाँ पे आपको भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करना है और नमक यहाँ पे आपको स्वाद के अनुसार ऐड करना है। इसे अच्छी तरीके से आपको तेल ऊपर आने तक आपको पका लेना है। तो चलिए तेल ऊपर आने तक इसे पका लेते हैं। तो देख सकते हो टमाटर अच्छी तरीके से गल चुके हैं और तेल भी ऊपर आ चुका है। जो आपने यहाँ पे दाल का पानी रखा था कुकर में, उसमें आपको सारी ग्रेवी डाल देनी है और इसे आपको स्लो फ्लेम पे पका लेना है 10 से 15 मिनट के लिए। तब आपके यहाँ पे आमटी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो इसे मैं पकने के लिए एक साइड छोड़ दूँगी। तो चलिए हम बना लेते हैं अभी puran poli.
इस puran poli को आपके यहाँ क्या नाम से बुलाया जाता है, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे जो आटा आपने गूंद के रखा है उसे थोड़ा सा आपको और मल लेना है और इसे थोड़ा सा आपको पीट लेना है। ऐसा करने से आटे में बहुत अच्छी लचक आएगी। इससे क्या होगा, आटा हमारा बहुत ज़्यादा मुलायम हो जाएगा। कोई कोई इसे पॉलीथीन में भी रखते हैं, आप ऐसे भी रख सकते हो। तो आटा हमारा रेडी हो चुका है और दाल भी हमारी रेडी है। तो इसे मैं एक साइड रख लूँगी और थोड़ा सा यहाँ पे आपको ऑयल भी ले लेना है और दो यहाँ पे कोई भी आपको पॉलीथीन पेपर कट कर लेने हैं प्लास्टिक के। तो ऐसे मैंने गोल में कट कर लिया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं puran poli. Puran poli बनाने के लिए आपको एक भाग आटे का और दो भाग यहाँ पे जो दाल का मिक्सचर आपको लेना है। इससे आपकी puran poli बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बिल्कुल भी अंदर जो उसका puran होगा बहुत अच्छी तरीके से फील होगा। तो ये आपका मेज़रमेंट रहेगा, इससे आपकी puran poli बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो थोड़ा सा आपको इसे फैला लेना है। अब जो आपका मिश्रण है दाल का, उसे आपको भर लेना है। जैसे ही हम पराठे बनाते हैं सेम ऐसे ही इसे आपको बना लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे ऐसे ही बना लूँगी। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है ऐसी वाली puran poli जो बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके की होती है। अगर वीडियो यहाँ तक देख लिए हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए और Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। तो नीचे थोड़ा सा आपको ऑयल अप्लाई कर लेना है, ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर लेना है और ऊपर से भी एक आपको पन्नी ऐसे रख लेनी है और इसे हाथों से भी या आप कोई भी कटोरी लेके भी इसे आप बना सकते हो। बहुत ज़्यादा आसान तरीके से ये बन जाती है और बिल्कुल भी आपके हाथ ज़्यादा दर्द नहीं करते हैं। मैं दूसरा भी तरीका शेयर करूँगी। Puran poli आपको कितनी बड़ी बनानी है वो आपके ऊपर है। अगर आप फर्स्ट टाइम इसे ट्राई कर रहे हो तो थोड़ी सी छोटी ही बनाएं, क्योंकि इसे सेकने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो ये देख सकते हो हमारी puran poli यहाँ पे बन चुकी है और तवा मैंने पहले से ही गर्म करने रख दिया है। अब आपको तवे पे इसे डायरेक्ट डाल देना है। तो चलिए हमारी फर्स्ट puran poli यहाँ पे बन गई है। अच्छी तरीके से आपको तवा गरम करने के बाद ही puran poli को डालना है और इसे आपको अलट पलट करके अच्छी तरीके से पका लेना है। सिर्फ आपको दो बार ही इसे पलटना है। तो देख सकते हो कितनी अच्छी ये फूली है, बिल्कुल गुब्बारे जैसी। तो चलिए हम देखते हैं दूसरी puran poli भी बना के। तो देख सकते हो कितनी अच्छी हमारी puran poli बन गई है। तो चलिए इसे मैं प्लेट में डाल देती हूँ। हमारी puran poli अच्छी तरीके से सीख चुकी है। तो इसी तरीके से मैं दूसरी puran poli भी बना लूँगी।
अगर आपको कटोरी से बनाना नहीं आता तो इसे आप हाथ से भी बना सकते हो। सेम आपको ऐसे ही puran भर लेना है आटे में, ऐसे जैसे हम पराठे के लिए भरते हैं, लोई बना लेनी है। और इसे अच्छी तरीके से हथेली से आपको थोड़ा सा इसे राउंड राउंड करते जाना है। आसान तरीके से आपकी puran poli बन जाएगी। जितनी बड़ी आपको puran poli बनानी है उतनी आप बना सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे हमारी सेकेंड puran poli भी बन चुकी है। इसी तरीके से मैं सारी puran poli बना लेती हूँ। तो चलिए इसे मैं सेक लेती हूँ तवे के ऊपर। तवा हमारा अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए। थोड़ा सा तेल भी आप अप्लाई कर सकते हो और इसके ऊपर आपको puran poli डाल देनी है। जब तक puran poli का ऐसा वाला कलर नहीं आता, थोड़ा सा येलो, तब तक puran poli मुझे बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं होती है। अच्छी तरीके से बनी हुई तो मेरी हमेशा तो अच्छी बनती है। अगर आप ये वाली वीडियो ट्राई करोगे तो आपकी भी बिल्कुल ऐसी ही बनेगी। तो प्लीज़ वीडियो अगर यहाँ तक देख लिए हो तो Subscribe ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे बन चुकी है मेरी दूसरी भी puran poli. तो देख सकते हो जो हमने यहाँ पे आमटी बनाई है बहुत अच्छी तरीके से उबल चुकी है। तो यहाँ पे फ्लेम को मैं इसकी बंद कर लूँगी। तो आमटी का आप कलर देख सकते हो कितना अच्छा इसका कलर आया है। तो इसे मैंने 10 से 20 मिनट के लिए पकाया था। इसे कर्नाटक में होलगी भी कहते हैं। आप इसे किस नाम से बुलाते हो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो एक कटोरी में मैंने यहाँ पे दूध डाल दिया है और दूसरी कटोरी में मैंने आमटी डाल दिया है। आप देख सकते हो कितनी सॉफ्ट, कितनी मुलायम हमारी puran poli बनी है। तो देख सकते हो यहाँ पे एक पापड़ भी मैंने रख लिया है। बहुत सॉफ्ट और मुलायम puran poli के लिए आपको ये वीडियो देखना है पूरा और इसे एक बार ज़रूर बनाना है। तो चलिए इसे मैं तोड़ के भी आपको बताती हूँ। अंदर से जो हमने puran भरा था, जो हमने दाल का मिक्सचर भरा था, वो भी कितनी अच्छी तरीके से अंदर फैला है। जो ऊपर का इसका कवर है बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो कीजिए।